सो गाइस फाइनली आ चुका है मेरे पास Samsung Galaxy M51s और यहाँ पर जो है आपने इसका छोटा सा क्विक अनबॉक्सिंग देख ही लिया होगा। बेसिकली ये फ़ोन मेरे पास कल ही आ गया था और मैं कल ही अनबॉक्सिंग डालने वाला था, बट मैंने फीचर वीडियो डाल दिया। अनबॉक्सिंग इसलिए नहीं डाला क्योंकि यहाँ पर जो है कुछ अनबॉक्सिंग में खास ज़्यादा अच्छा नहीं है। अगर बॉक्स को ओपन करते हैं, बॉक्स के अंदर वही हमें एक और बॉक्स देखने को मिलता है जिसके अंदर सिम इजेक्टर टूल घुसेड़ा हुआ रहता है और बॉक्स के अंदर से ही डॉक्यूमेंटेशन बाहर निकलते हैं। उसके बाद हमें जो है फ़ोन देखने को मिलता है, उसके बाद हमें C type to C type cable देखने को मिलता है और 25 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है और बॉक्स के अंदर कुछ भी खास नहीं है। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर जो है कल अनबॉक्सिंग को डिच कर दिया था, क्योंकि मैं आज जो है आपके लिए 24 आवर का अपना एक रिव्यू पैकेज लेकर आया हूं। मतलब इस फोन को यूज करते हुए मुझे 24 आवर्स हो चुके हैं और यूज करते वक्त मुझे क्या फील हुआ और फोन कैसा लगा इसके बारे में मैं जो है आपको जानकारी दे दे रहा हूं, जिससे आपका यहाँ पर जो है डाउट क्लियर हो जाएगा और आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए इस बारे में आप सोच सकते हैं। और काफ़ी लोगों का कंफ्यूजन था Samsung Galaxy M31s ले या फिर यहाँ पर जो है M51 ले, तो इस कंफ्यूजन को भी चलो दूर ही कर देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं Samsung Galaxy M31s का डिस्प्ले साइज कितना था, 6.5 इंच का। यहाँ पर हमें कितना देखने को मिलता है, 6.7 इंच का। और यहाँ पर जो एस एमोलेड प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, वहां पर एस एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। चलो मान लेते हैं डिस्प्ले में थोड़ा बहुत अंतर होगा, ज्यादा अंतर नहीं होगा। यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, 7000 मिली एम्पियर का बैटरी। वहां पर हमें क्या देखने को मिलता था, 6000 मिली एम्पियर का बैटरी। यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, एनएफसी का सपोर्ट। वहां पर हमें एनएफसी का सपोर्ट नहीं देखने को मिला था। साथ साथ यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, स्नैपड्रैगन का 730G ऑक्टाकोर चिपसेट। वहां पर हमें क्या देखने को मिलता था, सैमसंग का वही 2-3 साल पुराना एक्सोनिस का 9611 वाला चिपसेट। हालांकि वो chipset day to day life use में उतना ज़्यादा खराब नहीं है परफॉर्मेंस, बट फिर भी। और यहाँ पर जो है पैसा का भी डिफरेंट हो जाता है। अगर सैमसंग गैलेक्सी M31 का बेस प्राइस डिस्काउंट वगैरह छोड़कर भी देखा जाए तो वहाँ पर छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का प्राइस उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये पड़ जाता है। और इसका जो है छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का डिस्काउंट वगैरह छोड़कर देखा जाए तो पच्चीस हज़ार के आसपास जो है इसका प्राइस हो जाता है। तो आफ्टर ऑल अगर देखा जाए तो छः हज़ार का डिफरेंट गैप हो जाता है, मतलब इन दोनों के प्राइस सेक्शन में। तो यहाँ पर जो है सब कुछ में डिफरेंट हो ही जाता है। तो आफ्टर ऑल अगर आप गेमिंग नहीं करते हैं, सपोज आप day to day life uses में क्या करते हैं, यूट्यूब देखते हैं, आप नॉर्मली व्हाट्सएप करते हैं, ये सब करते हैं, तो यार मैं आपको बोलूँगा Samsung Galaxy M31s की तरफ जाइए। फालतू का यहाँ पर छः हज़ार रुपये आपको देने की ज़रूरत नहीं। जो गेमर हैं, जो थोड़ा हेवी टास्किंग वगैरह करते हैं, उनके लिए ये फ़ोन ठीक है। सह मतलब पच्चीस हज़ार खर्चा करके नॉन चाइनीज़ फ़ोन लेना अच्छी बात है। और स्पेशली मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी मतलब बूस्टेड परफॉर्मेंस है, मतलब जिनको सैमसंग का एक्सोनिक्स नाइन सिक्स वन वन से चिढ़ हो गया है और <laughs> थोड़ा सा गेमिंग वगैरह करते हैं, पबजी खेलते हैं, कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हैं, तो वो ये फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दीजिए और सैमसंग का ये वाला ले लीजिए। यहाँ पर जो है आपको गेमिंग वगैरह मस्त, एकदम मस्त मस्त आ जाएगा, मतलब सेवन थर्टी जी इतना बढ़िया है। बाकी यहाँ पर अब जो है अपने 24 घंटा का रिव्यू स्टार्ट कर देते हैं। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा थर्टी वन एस और एम फिफ्टी वन में क्या डिफरेंट है। अगर नहीं समझ में आया तो यार इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लो, वहाँ पर आकर जो है आप मुझसे डायरेक्टली चैट करो, मैं आपको वहाँ पर समझा दूंगा, क्योंकि कमेंट सेक्शन में समझाना जो है पॉसिबल नहीं हो पाता है, काफ़ी सारे कमेंट आ जाते हैं। बाकी जो है स्टार्ट करते हैं 24 आवर का रिव्यू पैकेज। तो यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं नन ऑफ द डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी। तो यार यहाँ पर डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा सा हंसी आ गया, जोक सपाट। अगर देखा जाए तो Samsung Galaxy M thirty one S का जो डिज़ाइन है वो जो है इस डिज़ाइन से बेटर लगा था। मतलब यहाँ पर क्या कर दिया गया आप खुद देख सकते हैं, एक ही कलर मतलब दे दिया गया है और वहाँ पर डुअल टोन कलर था, थोड़ा देखने में भी अच्छा लग रहा था। और हालांकि यहाँ पर जो है फॉर्म फैक्टर सेम है, आपको मतलब वही फ्रेम वगैरह देकर किया गया है, फॉर्म फैक्टर में कोई भी डिफरेंट नहीं है। तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा डिज़ाइन अगर बोला जाए तो सिंपल सा डिज़ाइन है, एट दैट सेट, मतलब कवर अवर लगाइएगा तो छिप जाएगा, कोई गम नहीं। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो मैं आपको ऑल ओवर एवरेज बोलूँगा। और वेट की बात करें तो यार यहाँ पर जो है इसका वेट हल्का लगता है, मतलब उतना ज़्यादा वेटिश नहीं लगता है। सेवन थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है, एक चीज़ याद रखिएगा। और इसको हल्का ही बनाया गया है, दो सौ सत्रह या अठारह ग्राम के आसपास का इसका वेट है। एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है, नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा एग्जैक्ट वेट कितना है। तो यहाँ पर जो वेट है वो ठीक ठाक है। सार वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर जो है इंडिया के हिसाब से लिमिट में आपको सार वैल्यू देखने को मिल जाता है, तो ये निश्चिंत रहिए, सार वैल्यू को लेकर आपको टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। और यहाँ पर जो है एक हाथ से थोड़ा बल्कि फ़ोन मतलब लगता है कि नहीं, क्योंकि 6.7 इंच का स्क्रीन दिया गया है, तो देख पा रहे हैं मैंने एक हाथ से पकड़ा हुआ है, बल्कि तो किसी एंगल से लग नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो है बेजल्स वगैरह आप देखिए ओ काफ़ी कम दिया गया है। इवन यहाँ पर जो है नीचे चिन्ह है कितना थिन दिया गया है। तो आफ्टर ऑल अगर देखा जाए तो यार यहाँ पर जो है बेजल्स वगैरह काफ़ी थिन है, इस वजह से यहाँ पर जो है उतना ज़्यादा बड़ा फ़ोन नहीं लगता है और उतना बल्कि नहीं लगता है। ये चीज़ सैमसंग ने काफ़ी अच्छा किया। इनफैक्ट यहाँ पर बात करते हैं स्क्रीन की, तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच का full H D plus S AMOLED plus display देखने को मिल जाएगा। और डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर जो है काफ़ी बढ़िया है, बेजल्स वगैरह काफ़ी कम है। और यहाँ पर जो नॉच बिंदी नॉच डिस्प्ले दिया गया है, यानी कि इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले, वो जो है कहीं ना कहीं ये जो नॉच है वो छिप जाता है, मतलब वीडियो देखते वक्त ये नज़र में नहीं आता। और यहाँ पर ब्लैक जो है एग्जैक्ट ब्लैक नज़र आता है एमोलेड डिस्प्ले की वजह से। अगर आप यहाँ पर जो मूवीज़ वगैरह देखते हैं ना और नाइट सीन को एंजॉय करेंगे तो आपको नाइट सीन जो है काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। तो आफ्टर ऑल इसका जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बढ़िया है, इसको लेकर आपको कोई भी इशू नहीं होगा। और यहाँ पर जो है काफ़ी लोगों का क्वेश्चन रहा है सैमसंग गैलेक्सी M31s के टाइम में भी जो है क्वेश्चन था नॉक सिक्योरिटी मिलता है कि नहीं, तो जी हाँ, यहाँ पर जो है नॉक सिक्योरिटी देखने को मिलता है। जब आप फोन को स्विच ऑन कीजिएगा तो आपको सिक्योर्ड बाय नॉक सिक्योरिटी देखने को मिल जाता है, बट फोन के अंदर आपको एस फोल्डर यानी कि सिक्योर फोल्डर और गुड लॉक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, एस फोल्डर और गुड लॉक का सपोर्ट इस फोन में जो है नहीं देखने को मिलता है, तो थोड़ा सा निराश होने वाली बात है। ऑब्वियसली बात है यहाँ पर एम सीरीज को ए सीरीज से अलग किया जा रहा है, तो यहाँ पर जो है ए सीरीज के फीचर को इसमें डाल देंगे तो उनका ए सीरीज बिकेगा ही नहीं, तो इस वजह से यहाँ पर जो है सिक्योर फोल्डर और गुड लॉक को जो है हटाया गया है इस फोन से। हालांकि नॉक सिक्योरिटी है, देना चाहिए था, बट हटाया गया है। नॉक सिक्योरिटी भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। नॉक सिक्योरिटी के बारे में ज़्यादा जानना है तो आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा, नॉक सिक्योरिटी के बारे में आप जान पाइएगा। बाकी बात करते हैं इसके दिल हार्ट प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर आपको जो है स्नैपड्रैगन का 730G प्रोसेसर देखने को मिलता है और ये प्रोसेसर मैंने जो है काफ़ी सारे फ़ोन में ऑलरेडी यूज़ कर लिए हैं और ये प्रोसेसर जो है काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहा है इस फ़ोन में। मतलब यहाँ पर आप अगर जो है गेम वगैरह खेलते हैं, स्पेशली यहाँ पर जो है छः जी बी का रैम देखने को मिल जाता है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। इसका प्राइस अप्रॉक्स आपको 25,000 मिलेगा और 2,000 रुपये कम भी हो जाएगा अगर एच डी एफ सी का कार्ड है। और एक वेरिएंट आता है आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जो आप ले सकते हैं, जिसका प्राइस जो है आपका 27,000 है, 2,000 उसमें भी कम हो जाएगा, 25,000 में वो मिल जाएगा अगर आपके पास एच डी एफ सी का कार्ड है। बाकी यहाँ पर जो है छः जी बी के रैम में मुझे गेम खेलते हुआ कोई भी इशू नहीं हुआ और 730G जो है काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर लेता है। कॉल ऑफ ड्यूटी मैंने यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से इंजॉय किया। इनफैक्ट मैं गेमिंग रिव्यू डेडिकेटेडली लाऊंगा जहाँ पर मैं जो है आपके लिए स्पेशली जो है इसमें पबजी को भी खेल कर देखूंगा, क्योंकि पबजी जो है अनबैन होने वाला है जल्दी, ऐसा जो है न्यूज़ आ रहा है। तो मैं जो है पहले से ही खेल के आपको दिखा दूंगा, जिससे आप अगर अभी बाय करते हैं ना, सोचते हैं तो पबजी अनबैन होने के बाद आपको पछताना ना पड़े। तो ये मैं आपका भाई होकर जो है इतना कर दूंगा आपके लिए। बाकी यहाँ पर जो है आपको 7000 मिली एम्पियर का बैटरी देखने को मिल जाता है 25 वॉट फास्ट चार्जर के साथ। मतलब आप जो है सारा दिन भी इसके साथ लगे रहिए ना तो बैटरी ख़त्म करना आपके लिए जो पसीना छुटाने जैसा होगा, क्योंकि Samsung Galaxy M31s में 6000 मिली एम्पियर का बैटरी था और वहाँ पर मैंने कड़ी तोड़ मेहनत की थी बैटरी ड्रेन टेस्ट करने का, और वहाँ पर जो है 11 घंटे लग गए थे मुझे बैटरी ख़त्म करने में।
यहाँ पर जो है एक हज़ार एम एच ज़्यादा ही है, तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगेगा। तो मैं यहाँ पर जो है बैटरी ड्रेन टेस्ट वीडियो नहीं लाने वाला, आप लोग बोलिएगा तो भी नहीं लाएंगे, क्योंकि मुझे ये फ़ोन दो दिन में सेल कर देना है। बेसिकली यहाँ पर जो है ये फ़ोन मेरा नहीं है, मेरे एक फ्रेंड का है, उसने बाय किया हुआ है और मैं रिव्यू कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो है उसको मैं सेल कर दूँगा जनरली, मतलब उसने, हाँ वही एक ही बात है। तो बोला जाए तो यहाँ पर जो है आपको बैटरी दमदार देखने को मिलेगा, प्रोसेसर दमदार देखने को मिलेगा, तो इसको लेकर कोई इशू नहीं है। आउट ऑफ बॉक्स आपका एंड्रॉयड टेन देखने को मिलता है, वन यू आई दिया गया है और यहाँ पर जो है आपको छः जी बी रैम में से तीन जी बी रैम जो है फर्स्ट बूट में फ्री देखने को मिल जाएगा। एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज में से एक सौ छः जी बी आपको फर्स्ट बूट में फ्री देखने को मिल जाता है। बाकी बात करते हैं इसके सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी में आपको फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। फेस अनलॉक काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है, यहाँ पर आप देख पाएंगे मैं फेस ला रहा हूँ, ओपन हो जा रहा है। तो यहाँ पर जो है फेस अनलॉक इसका काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर जाता है। बाकी बात करते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। जस्ट मैं यहाँ पर टच करता हूँ और यहाँ पर ये अनलॉक हो जाता है, टच करता हूँ अनलॉक हो जाता है। तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसका काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है, इसमें जो है कोई डाउट नहीं है। इवन यहाँ पर जो है आपको वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, यानी कि आप नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम सब जगह जो है फुल एच डी कॉन्टेंट का मज़ा उठा पाइएगा, आपको कोई भी इशू नहीं होगा। और आपको यहाँ पर जो है हर तरह के सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जो है टेन मल्टीपल टच का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और आपको कैमरा टू एपीआई भी एनेबल देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो है आपको इन सब कनेक्टिविटी को लेकर कोई भी ज़्यादा इशू नहीं होगा। नेटवर्क की बात कर लेते हैं, तो मैंने इसमें जो है जियो और एयरटेल सिम जो है यूज़ किया एक दिन तक पूरा, मतलब 24 आवर तक, और थोड़े बहुत कॉल वगैरह किए, तो यहाँ पर जो है कोई इशू नहीं हुआ। और इवन बात कर लेते हैं इसके स्पीकर की, तो इसका जो स्पीकर का साउंड है वो मुझे थोड़ा सा लो लगा। जी हाँ, जनरली मुझे थोड़ा सा लो लगा इसके स्पीकर का साउंड। अब साउंड यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है बट थोड़ा सा लो है। और इनफैक्ट 3.5 mm जैक की बात करें तो डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है। अगर आप यहाँ पर हेडफोन को कनेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर 3.5 mm जैक से अगर आप हेडफोन से गाना वगैरह सुनते हैं तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर आपको जो है साउंड क्वालिटी वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो आफ्टर ऑल बात करते हैं एट दी एंड इसके कैमरा के बारे में। तो फ्रंट में जो आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, इसमें सोनी का सेंसर दिया गया है। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो सेल्फीज वगैरह है वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है। इवन बात करते हैं रियर कैमरा की, तो आपको सैमसंग गैलेक्सी M31s का कैमरा रिव्यू देख लीजिए, एकदम हूबहू सेम यहाँ पर कैमरा देखने को मिलता है, कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। वही 64 मेगापिक्सल का आपको सोनी का I M X six eighty two sensor देखने को मिल जाता है, ट्वेल्व मेगापिक्सल का आपको वाइड एंगल लेंस देखने को मिलता है, फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलता है, फाइव मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाता है। तो रियर कैमरा में आपको वही Samsung Galaxy M31s जैसा ही थोड़ा बहुत जो है डिफरेंट हो सकता है मिले, बट ज़्यादा डिफरेंट आपको देखने को नहीं मिलता है। तो मेरा ये फर्स्ट इंप्रेशन था, मैं जो है और भी डेडिकेटेड वीडियो धीरे धीरे लाऊंगा। तो फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन कहा जाता है, काफ़ी लोग कहते हैं।
तो अगर बोला जाए मैं क्या सजेस्ट कर सकता हूँ, तो यार मैं यहाँ पर एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगा, अगर यहाँ पर आप ज़्यादा गेमर नहीं है, आपको day to day life uses में नॉर्मल यूज़ करना है, तो आप छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देकर इसको बाय मत कीजिए। आप जाइए सैमसंग गैलेक्सी M31s की तरफ और उसको बाय कीजिए। वहाँ पर जो है आप day to day normal uses में आपको कोई इशू नहीं होगा। और अगर आप गेमर है, गेम खेलते हैं, पबजी खेलते हैं, एडिक्टेड है, कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हैं या फिर कोई और गेम खेलते हैं, तो मेरे ख्याल से छः हज़ार एक्स्ट्रा दे दीजिए, अगर आप दे सकते हैं तो इसको ले लीजिए। आपको जो है यहाँ पर गेमिंग वगैरह में परफॉर्मेंस बढ़िया देखने को मिल जाएगा, साथ साथ कैमरा मॉड्यूल भी इसका काफ़ी सही है। तो ये था मेरा एक छोटा सा रिव्यू 24 आवर का। थोड़ा मैंने यहाँ पर जो है एकदम फ्रीली रिव्यू दिया है, तो उतना टिकी टाइप का मैं जो है घुस के रिव्यू नहीं दिया, फ्रैंकली मैंने रिव्यू दिया है अपना। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यार वीडियो बनाता हूँ काफ़ी मेहनत से, जो फ़ोन बाय करता हूँ मैं खुद से बाय करता हूँ, इसे मैंने खुद से बाय किया है और सेल करने में जो है लॉस भी हो जाता है काफ़ी बार। जनरली कुछ फ्रेंड होते हैं लेते हैं तो उतना ज़्यादा लॉस नहीं होता है, बट बाहर कहीं सेल करो तो लॉस हो जाता है। मतलब बोलते हैं ना लाइफ में फ्रेंड बनाओ तो ऐसे बनाओ ना जो मतलब जिगरी फ्रेंड हो और वो जो है आपका साथ दे सके। तो मैंने लाइफ में जो अपने फ्रेंड जो बनाए हैं वो काफ़ी अच्छे अच्छे फ्रेंड बनाए हैं। कुछ फ्रेंड धोखा दिए हुए हैं, बट ये टॉपिक मैं कहाँ से ला दिया। तो यार अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूँ। और यहाँ पर जो है इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट स्क्रीन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए जहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फ़ायदा होगा, डायरेक्टली आपसे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा और मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिए। सो फ्रेंड्स मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्टेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूँ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।